हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। मेरे और मेरे परिवार की ओर से आप सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आशा करता हूं आप भी इस दीपावली पर बहुत एंजॉय करेंगे और आपके घर में भी सुख समृद्धि की वर्षा होगी। आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, छाती में बलगम जमा हुआ है, खांसी ज़्यादा रहती है, घड़घड़ जैसी आवाज़ आती है, आपको भी लगता है सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, जुकाम खांसी आपको बार-बार होता है और फेफड़ों से सीटी जैसी आवाज आती है। अगर आपको अस्थमा है, आपको ब्रोंकाइटिस है और ब्रोंकाइटिस में आपने ज्यादातर देखा होगा फेफड़ों के अंदर बलगम जमा हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है। इस बलगम को कम करने के लिए, इस बलगम को खत्म करने के लिए आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी मेडिसिन बताने वाला हूं, कुछ ऐसे मेडिसिन शेयर करने वाला हूं जिनकी मदद से आप आसानी से इन प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और समझते हैं बलगम को कम करने वाली ऐसी नेचुरल होम रेमेडीज और कुछ ऐसी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में जो आपको आसानी से इस प्रॉब्लम से राहत दे सकती है। बलगम को कम करने के लिए सबसे पहली मेडिसिन होम्योपैथी में है अर्जेंटम नाइट्रिकम। अर्जेंटम नाइट्रिकम एक ऐसा होम्योपैथिक रेमेडी है जो बलगम को कम करने में मदद करता है और बलगम को बाहर निकालने में भी मदद करता है। आपने एलोपैथी में या अन्य मेडिसिनल सिस्टम में देखा होगा कि कई बार एक्सपेक्टोरेंट दवाइयां दी जाती हैं। इसी प्रकार से होम्योपैथी में भी एज ए एक्सपेक्टोरेंट ये बहुत ही विशेष तरीके से काम करती है और बहुत ही पावरफुल मेडिसिन है। फेफड़ों से बलगम को बाहर निकालने में काफी ज्यादा मदद करता है। दोस्तों, अर्जेंटम नाइट्रिकम की 30 पोटेंसी आप लीजिए और जिनकी उम्र 20 साल से अधिक है उन मरीजों को 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम को आप दीजिए और आप देखेंगे कि मरीज की जो बलगम है फेफड़ों के अंदर जमी हुई है वो धीरे-धीरे कम होना स्टार्ट हो जाएगी। जब भी लंग्स के अंदर बलगम जमा होता है, इकट्ठा होता है, उसके कई कारण हो सकते हैं। हो सकता है निमोनिया की प्रॉब्लम हो गई हो, हो सकता है लंग्स के अंदर कोई अन्य इंफेक्शन हो गया हो, या फिर हो सकता है किसी को निमोनिया बार-बार रिकरेंट निमोनिया हो जाता हो। बच्चों में ये ज्यादातर देखने को मिलता है और ये मेडिसिन अर्जेंटम नाइट्रिकम बच्चों में काफी ज्यादा इफेक्टिव है। अर्जेंटम नाइट्रिकम की 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम को बच्चों को, यानी जिनकी उम्र 10 साल से 15 साल के बीच में है, उनको आप दे सकते हैं, मरीज को दे सकते हैं। बेहद ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगला मेडिसिन है न्यू लाइफ कंपनी का एन एल एटीन। एन एल एटीन एक बेहतरीन होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन है जो मरीज को आसानी से ब्रोंकस में जो स्वेलिंग हो रही है, ब्रोंकाइटिस हो रही है, उससे बाहर निकालने में काफी ज्यादा मदद करता है। अगर लगता है कि चेस्ट से किसी प्रकार की आवाज आ रही है, घड़घड़ जैसी आवाज आ रही है, बच्चों में भी काफी ज्यादा देखने को मिलता है, जिनकी उम्र 50 साल से 60 साल से अधिक है, जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं, उनमें भी काफी ज्यादा देखने को मिलता है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम है और आपको लगता है कि फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया है, घड़घड़ जैसी आवाज आ रही है, सीटी जैसी आवाज आ रही है, तो आप एन एल एटीन को दे सकते हैं मरीज को। एन एल एटीन का 15 बूंद सुबह आधे कप गुनगुने पानी के साथ आप दीजिए और बेहतरीन रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इस दवा को आप कम से कम 1 से 1.5 महीने मरीज को दीजिए और अर्जेंटम नाइट्रिकम भी 1 से 1.5 महीने मरीज को आप दीजिए और आप देखेंगे तरह-तरह की प्रॉब्लम्स जो लंग्स से संबंधित समस्याएं हैं उनमें पेशेंट को आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तीसरा मेडिसिन है भार्गव कंपनी का चेसिन। चेसिन एक ऐसा मेडिसिन है जो आपके लंग्स से बलगम को बाहर निकालने में काफी ज्यादा मदद करता है। आपने कई बार देखा होगा जिनको सीओपीडी हो जाता है, जिनको अस्थमा हो जाता है, जिन लंग्स के अंदर बहुत ज्यादा इन्फेक्शंस हो जाते हैं, निमोनिया हो जाता है और कई तरह तरह के इन्फेक्शन की वजह से जब बलगम बनना स्टार्ट होता है तो चेसिन जो मेडिसिन है काफी ज्यादा इफेक्टिव होता है। चेसिन मेडिसिन की आप 10 से 15 बूंद दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम को मरीज को देना स्टार्ट करिए। आप देखेंगे काफी जल्दी मरीज को आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा और पेशेंट के चेस्ट के अंदर जो बलगम जम रहा है उसे बाहर निकालने में आसानी होगी। तो ये 3 ऐसे रेमेडीज हैं जिनकी मदद से आप आसानी से बलगम को बाहर निकाल सकते हैं। चौथा उपाय आपको घरेलू करना है और ये उपाय है लहसुन का। 2 कली शाम को भून करके तवे पे भून लीजिए। अगर आग पर इसे भून सकते हैं तो और ज्यादा अच्छा होगा और अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। 2 कलियां डेली भून करके मरीज को देना स्टार्ट करवा दीजिए। आप देखेंगे पेशेंट को काफी ज्यादा राहत मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ये ध्यान रहे जिनकी उम्र 20 साल से अधिक है उन सभी के लिए ये डोजेस मैंने बताए हुए हैं और आसानी से आप इन प्रॉब्लम्स को कम करके मरीज को ठीक कर सकते हैं। लहसुन का एक ऐसा उपाय है जो शरीर के अंदर थोड़ी सी गर्मी पैदा करता है। आपने देखा होगा जिनको भी ज्यादा सर्दी लगने से या कई मरीज ऐसे होते हैं सर्दियां जैसे ही स्टार्ट होंगी उनको छाती के अंदर बलगम बनना, जमना, इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। ऐसी कंडीशन में उस मरीज को अगर आप लहसुन देना स्टार्ट करते हैं तो उस मरीज को काफी हद तक बहुत जल्दी जल्दी रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाता है। आपको ध्यान रखना है, एक तो आपको एन एल एटीन का उपयोग करना है, दूसरा आपको चैशिन का उपयोग करना है, तीसरा आपको अर्जेंटम नाइट्रिकम का उपयोग करना है और चौथा उपाय लहसुन वाला मैंने आप सभी को बताया जो काफी ज्यादा इफेक्टिव है। फिफ्थ नंबर पर जो मेडिसिन आती है होम्योपैथी में है वो है ब्रायोनिया। अगर किसी को खांसी होती है साथ में, आपने कई बार देखा होगा सूखी खांसी मरीजों को होती है, हल्का सा ठसका लगता है, तो आप मरीज को ब्रायोनिया एल्वा थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। ब्रायोनिया एल्वा थर्टी पोटेंसी में एक ऐसा मेडिसिन है जो खांसी को कम करने में मदद करता है, जिनका मुंह सूख रहा हो, गले गला सूख रहा हो, गले में खुसखुस रहती हो और उनको खांसी बहुत ज्यादा रहती हो, उन मरीजों को अगर आप ब्रायोनिया एल्बा थर्टी पोटेंसी में तीन बूंद सुबह, तीन बूंद दोपहर, तीन बूंद शाम को देना स्टार्ट करेंगे तो ये अर्जेंटम नाइट्रिकम मेडिसिन के साथ में मिलकर के बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देती है। अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए, एक बार उनसे ज़रूर मिलिए, उसके बाद ट्रीटमेंट लीजिए। जो मेडिसिन्स मैंने आप सभी के साथ में शेयर करी हैं, ये मेडिसिन्स बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती हैं और इस तरह के पेशेंट्स में जिनको बलगम ज़्यादा होता है, जिनको खांसी बहुत ज़्यादा आती है, जिनको बहुत ज़्यादा घड़घड़ जैसी आवाज़ आती है, उन पेशेंट्स में रामबाण उपाय है, रामबाण काम करती हैं। साथ ही साथ ऐसे मरीज जिनको बहुत ज़्यादा लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, उनको चावल खाना बंद कर देना चाहिए, दूध और दूध से बनी हुई चीज़ें शाम को खाना बंद कर देनी चाहिए। तीसरा, ठंडी चीज़ें उनको बंद कर देना चाहिए। चौथा, उनको डायरेक्ट फ्रीज में से निकली हुई चीज़ तुरंत बंद कर देना चाहिए और सर्दियों में वो जब भी निकलें प्रॉपर कपड़े पहनकर निकलें, प्रॉपर पैक होकर निकलें और कोशिश करें कि ज़्यादा ठंडी वाली जगहों पर ना जाएं, ज़्यादा ऐसे एरियाज में ना विजिट करें जहां पर बहुत ज़्यादा ठंड रहती है। लेकिन अगर फिर भी किसी का काम है, किसी का बिजनेस है और उनको प्रॉब्लम भी होती है तो आप ध्यान रखिए, लहसुन की कलियां आप ज़रूर लेना स्टार्ट करिए, आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलना स्टार्ट होगा और इन मेडिसिन की मदद से भी आप अपनी प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। मैं फिर मिलूंगा इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और ट्रस्टेड वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार, जय।